हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तो मैं चैनल आज मैं आपको सल्वार के पॉंचे का बहुत ही इजी डिजाइन बताने जा रही हूं और सबसे पहले हमने बुक्रम को पेश्च कर लिया सल्वार पे और फिर हमने उल्टी साइड पे कपड़ा टैच कर दिया फिर हमने पॉंचे का जो टॉप है और जो बॉटम है उस पर हमने बेसिक जो लाइन्स है वो लगा ली उसके बाद हम पॉंचे को डबल फोल्ड करेंगे डबल फोल्ड करके फिर हम सेंटर पे निशान लगाएंगे यहां पे उसके बाद यह जो निशान है सेंटर पे यहां से हमने 3-3 इंच के gap पे निशान लगाना है, सारे पूंचे के, जैसे यह हमारा निशान है, यहां से हमने 3 इंच का gap लेना है, यहां से भी तीन इंच का और हमने ये सारे पहुंचे पे तीन-तीन इंच के गैप पे निशान लगा लिया है ये जो हमने तीन-तीन इंच के गैप पे निशान लगाए थे अब हम सभी निशानों को स्केल के साथ जॉइन करेंगे उसके बाद हम मशीन पे सिलाई करेंगे ये दिखे फ्रेंट्स ये मैंने स्केल के साथ मार्ग कर लिया ये जो आप देख रहे हैं पिंक कलर का निशान अब हम यहाँ पे सिलाई करेंगे हमने जो निशान लगाया था उसको हमने सिलाई कर लिया मशीन के साथ अभी हम इसी लाइन के साथ एक और निशान लगाएंगे ताकि हमें स्टिचिंग करने में असानी हो जैसे हमने ये जो वर्टिकल हमने लाइन लगाए थी इसके साथ हमने आधे इंच से भी कम गैप रखना है नेक्स्ट लाइन में ये देखिए फ्रेंट्स हमारी जो फस्ट चिलाई थी इसमें आधे इंच से भी कम गैप है तो अभी हम ये हमने वर्टिकल लगा ली उसके बाद हम ये जो स्लांट लाइन है वो मार्ग करेंगे स्केल की हेल्प से ये देखिए फ्रेंट्स ये देखिए फ्रेंट्स सेकेंड वाला हमने निशान जो है वो मार्ग कर लिया है अभी हम इस पे सिलाई करेंगे अभी हम थर्ड सिलाई के लिए निशान लगाएंगे ये जो हमने थर्ड निशान लगाया अभी हम इस पे सिलाई करेंगे फ्रेंट्स हमने ये जो तीन सिलाई हैं पहले लगाई थी उसके बाद हमने चोती सिलाई लगा के ये वाला जो पैटन था हमने इसको फाइनल कर दिया अभी हम इसी शेप में स्क्रोल का डिजाइन डालेंगे यहां से लेके ऐसे इसी पैटन में यह चलेगा यह देखिए फ्रेंट्स यह जो हमारा फाइनल ब्लॉग की जो डिस्टेंस है यह देखिए यह एप्रॉक्सिमेटली दो इंच है तो अभी हमने इसका हाफ पे निशान लगाना है अभी हम इस स्केल की हर्प से इसको जॉइन कर लेंगे यह जो हमने निशान लगाया है अभी हम इस पर स्क्रॉल डालेंगे यह हमने जो निशान लगाया था स्क्रॉल के लिए अभी हम इसके साथ सेकंड स्क्रॉल के लिए शिलाई करेंगे यहां से ऐसे यह देखें फ्रेंट्स यह हमारी पहुंचे की फाइनल लुक है और यह बहुत ही इजी मेथ़ड से बन गया और बहुत ही एलिगेंट लग रहा है अगे